C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय-6, Poornank, पृष्ठ 140। प्रश्नावली 6.2। 1। Sankhya Rekha का प्रयोग करते हुए वह Poornank ज्ञात कीजिए जो ए 5 से 3 अधिक है, बी माइनस पाँच से 5 अधिक है, सी 2 से 6 कम है, डी माइनस दो से 3 कम है। 2। Sankhya Rekha का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित योग ज्ञात कीजिए। ए 9 जमा माइनस छः, बी 5 जमा माइनस ग्यारह, सी माइनस एक जमा माइनस सात, डी माइनस पाँच जमा दस, ई माइनस एक जमा माइनस दो जमा माइनस तीन, एफ माइनस दो जमा आठ जमा माइनस चार। पृष्ठ 141। 3। Sankhya Rekha का प्रयोग किए बिना निम्नलिखित योग ज्ञात कीजिए। ए 11 जमा माइनस सात, बी माइनस तेरह जमा प्लस अठारह, सी माइनस दस जमा प्लस उन्नीस, डी माइनस दो सौ पचास जमा प्लस एक सौ पचास, ई माइनस तीन सौ अस्सी जमा माइनस दो सौ सत्तर, एफ माइनस दो सौ सत्रह जमा माइनस सौ। 4। निम्नलिखित का योग ज्ञात कीजिए। ए एक सौ सैंतीस और माइनस तीन सौ चौवन, बी माइनस बावन और बावन, सी माइनस तीन सौ बारह, उनतालीस और एक सौ बानवे, डी माइनस पचास, माइनस दो सौ और तीन सौ। 5। निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। ए माइनस सात जमा माइनस नौ जमा चार जमा सोलह, बी सैंतीस जमा माइनस दो जमा माइनस पैंसठ जमा माइनस आठ। छह दशमलव चार। Sankhya Rekha की सहायता से पूर्णांकों का व्यवकलन यानी घटाना। हम Sankhya Rekha पर दो धनात्मक पूर्णांकों को जोड़ चुके हैं। उदाहरणार्थ छह जमा दो पर विचार कीजिए। हम छह से प्रारंभ करते हैं और दाईं ओर दो कदम चलते हैं, हम आठ पर पहुंचते हैं। अतः छह जमा दो बराबर आठ है। आकृति 6.11। हमने ये भी देखा था कि Sankhya Rekha पर छह और माइनस दो को जोड़ने के लिए हम छह से प्रारंभ कर सकते हैं तथा फिर उसके बाईं ओर दो कदम चल सकते हैं, हम चार पर पहुंचते हैं। अतः हमें छह जमा माइनस दो बराबर चार प्राप्त होता है। आकृति 6.12।
इस प्रकार हम पाते हैं कि एक धनात्मक Poornank जोड़ने के लिए हम संख्या पर दाईं ओर को चलते हैं तथा एक ऋणात्मक Poornank को जोड़ने के लिए हम Sankhya Rekha पर बाईं ओर को चलते हैं। पूर्ण संख्याओं के लिए Sankhya Rekha का प्रयोग करते समय भी हमने देखा था कि छह में से दो घटाने के लिए हम दो कदम बाईं ओर को चले थे। आकृति छह दशमलव एक तीन। अर्थात छह घटा दो बराबर चार है। हम छह घटा माइनस दो के लिए क्या करेंगे? क्या हम Sankhya Rekha पर बाईं ओर चलेंगे या दाईं ओर चलेंगे? पृष्ठ 142। यदि हम बाईं ओर चलें तो हम चार पर पहुंचेंगे। तब हमें कहना पड़ेगा कि छह घटा माइनस दो बराबर चार है। यह सही नहीं है, क्योंकि हमें ज्ञात है कि छह घटा दो बराबर चार होता है तथा छह घटा दो छह घटा माइनस दो के बराबर नहीं है। अतः हमें दाईं ओर चलना होगा। आकृति छह दशमलव एक चार। इसका अर्थ यह भी है कि जब हम एक ऋणात्मक Poornank घटाते हैं तो हमें एक बड़ा Poornank प्राप्त होता है। इस पर एक दूसरी प्रकार से विचार कीजिए। हम जानते हैं कि माइनस दो का योज्य प्रतिलोम दो है। अतः इससे ऐसा प्रतीत होता है कि छह में माइनस दो के योज्य प्रतिलोम जोड़ने का अर्थ वही है जो छह में से माइनस दो को घटाने का है। हम लिखते हैं छह घटा माइनस दो बराबर छह जमा दो। आइए अब माइनस पाँच घटा माइनस चार का मान Sankhya Rekha की सहायता से ज्ञात करें। हम कह सकते हैं कि यह माइनस पाँच जमा चार के बराबर है, क्योंकि माइनस चार का योज्य प्रतिलोम चार है। अतः हम Sankhya Rekha पर माइनस पाँच से प्रारंभ करके चार कदम दाईं ओर को चलते हैं। आकृति छह दशमलव एक पाँच। हम माइनस एक पर पहुंचते हैं, अर्थात माइनस पाँच जमा चार बराबर माइनस एक है। इस प्रकार माइनस पाँच घटा माइनस चार बराबर माइनस एक होगा। उदाहरण सात, Sankhya Rekha की सहायता से माइनस आठ घटा माइनस दस का मान ज्ञात कीजिए। हल, चूंकि माइनस दस का योज्य प्रतिलोम प्लस दस है, इसलिए माइनस आठ घटा माइनस दस बराबर माइनस आठ जमा दस है। Sankhya Rekha पर हम माइनस आठ से दस कदम दाईं ओर को चलेंगे। हम दो पर पहुंचते हैं। आकृति छह दशमलव एक छह। अतः माइनस आठ घटा माइनस दस बराबर दो है।
इस प्रकार एक Poornank में से एक अन्य Poornank घटाने के लिए यह पर्याप्त है कि घटाए जाने वाले Poornank के योज्य प्रतिलोम को दूसरे Poornank में जोड़ लिया जाए। उदाहरण आठ, माइनस दस में से माइनस चार को घटाइए। हल, माइनस दस घटा माइनस चार बराबर माइनस दस जमा माइनस चार का योज्य प्रतिलोम बराबर माइनस दस जमा चार बराबर माइनस छह। पृष्ठ एक सौ तैंतालीस। उदाहरण नौ, माइनस तीन में से प्लस तीन को घटाइए। हल, माइनस तीन घटा प्लस तीन बराबर माइनस तीन जमा प्लस तीन का योज्य प्रतिलोम बराबर माइनस तीन जमा माइनस तीन बराबर माइनस छः। प्रश्नावली छह दशमलव तीन। एक, घटाइए। ए पैंतीस घटा बीस, बी बहत्तर घटा नब्बे, सी माइनस पंद्रह घटा माइनस अठारह, डी माइनस बीस घटा तेरह, ई तेईस घटा माइनस बारह, एफ माइनस बत्तीस घटा माइनस चालीस। दो, रिक्त स्थानों को बड़े, छोटे या बराबर के चिन्ह से भरिए। एक, माइनस तीन जमा माइनस छह डैश माइनस तीन घटा माइनस छह, बी माइनस इक्कीस घटा माइनस दस डैश माइनस इकतीस जमा माइनस ग्यारह, सी पैंतालीस घटा माइनस ग्यारह डैश सत्तावन जमा माइनस चार, डी माइनस पच्चीस घटा माइनस बयालीस डैश माइनस बयालीस घटा माइनस पच्चीस। तीन, रिक्त स्थानों को भरिए। ए माइनस आठ जमा डैश बराबर शून्य, बी तेरह जमा डैश बराबर शून्य, सी बारह जमा माइनस बारह बराबर डैश, डी माइनस चार जमा डैश बराबर माइनस बारह, ई डैश घटा पंद्रह बराबर माइनस दस। चार, निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। ए माइनस सात घटा आठ घटा माइनस पच्चीस, बी माइनस तेरह जमा बत्तीस घटा आठ घटा एक, सी माइनस सात जमा माइनस आठ जमा माइनस नब्बे, डी पचास घटा माइनस चालीस घटा माइनस दो।
हमने क्या चर्चा की? एक, हमने देखा कि कई बार हमें ऋणात्मक चिन्हों वाली संख्याओं की आवश्यकता पड़ती है। यह तब होता है जब हम Sankhya Rekha पर शून्य के नीचे जाएँ। ये ऋणात्मक संख्याएँ कहलाती हैं। इनका प्रयोग किए जाने वाले कुछ उदाहरण हैं तापमान, झील या नदी में पानी का स्तर, टैंक में तेल का स्तर इत्यादि। इनका प्रयोग उधार खाते या लेनदारी में भी होता है। दो, माइनस चार, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, शून्य, एक, दो, तीन, चार इत्यादि जैसी संख्याओं के संग्रह को Poornank कहते हैं। अतः माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार इत्यादि ऋणात्मक संख्याएँ हैं जिन्हें ऋणात्मक Poornank कहा जाता है, और एक, दो, तीन, चार इत्यादि धनात्मक संख्याएँ हैं जिन्हें धनात्मक Poornank कहते हैं। तीन, हमने यह भी देखा कि किसी दी हुई संख्या का एक अधिक उसकी परवर्ती संख्या होती है और एक कम लेने पर पूर्ववर्ती संख्या प्राप्त होती है। चार, हमने देखा ए, जब समान चिन्ह हो तो जोड़िए और वही चिन्ह लगाइए। पृष्ठ 144। एक, जब जब दो धनात्मक Poornankon को जोड़ा जाता है हमें एक धनात्मक Poornank मिलता है, जैसे प्लस तीन जमा प्लस दो बराबर प्लस पाँच। दो, जब जब दो ऋणात्मक पूर्णांकों को जोड़ा जाता है हमें एक ऋणात्मक Poornank मिलता है, जैसे माइनस दो जमा माइनस एक बराबर माइनस तीन। बी, जब हमारे पास अलग-अलग चिन्ह हो तो घटाकर बड़ी संख्या का चिन्ह लगा देते हैं। सी, जब एक धनात्मक और एक ऋणात्मक पूर्णांकों को जोड़ा जाता है तो हम उन्हें पूर्ण संख्याओं की तरह घटाते हैं और बड़े Poornank का चिन्ह लगा देते हैं। बड़ी संख्या का अभिप्राय उस संख्या से है जिसका संख्यात्मक मान अधिक हो, जैसे प्लस चार जमा माइनस तीन बराबर प्लस एक और माइनस चार जमा प्लस तीन बराबर माइनस एक। पाँच, हमने दिखाया कि किस प्रकार पूर्णांकों का योग तथा व्यवकलन Sankhya Rekha पर दिखाया जा सकता है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.